फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों की मेजबानी को आमेर तैयार है। कल दोपहर सवा तीन बजे आमेर पहुंचेंगे emmanuel macro. हाथी स्टैंड से गोल्फ कोर्ट के कार्ट के जरिए महल के आधे रास्ते तक जाएंगे मैक्रों। आधे रास्ते से सूरजपोल गेट तक पैदल चलेंगे मैक्रों और प्रतिनिधिमंडल के सदस्य सूरजपोल गेट पर मैक्रों को पहनाया जाएगा पारंपरिक राजस्थानी साफा। जलेब चौक में सजे धजे हाथी, ऊंट, घोड़े स्वागत को मौजूद रहेंगे। नाथू जी नगाड़े को बजाकर स्वागत करेंगे। कच्ची घोड़ी नृत्य के कलाकार प्रस्तुति देंगे। दीवाने आम में नीला हाउस द्वारा विभिन्न उत्पादों की लगाई जाएगी प्रदर्शनी। दीवाने खास में रावण हत्ता बजाकर स्वागत किया जाएगा। फ्रांस के विद्यार्थियों के साथ भी मुलाकात करेंगे मैक्रों और यहां से सवा पांच बजे जंतर मंतर के लिए हो जाएंगे रवाना। और चलिए इसी खबर पर अधिक जानकारी देने के लिए हमारे साथ एसोसिएट एडिटर निर्मल तिवारी साथ जुड़ गए हैं। निर्मल जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का 18 दिन में ये दूसरा बड़ा दौरा, इससे पहले आईजी कॉन्फ्रेंस के लिए आए थे, लेकिन अब मकसद अलग है, जहां ये बताया जा रहा है कि पर्यटन स्थलों पर पहुंचेंगे, उनके साथ राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों भी रहेंगे। जानकारी दीजिएगा, क्या अब तमाम कार्यक्रम फाइनल हो चुके हैं, कहां कहां पहुंचेंगे, क्या रोड शो भी किया जाएगा फ्रांस के राष्ट्रपति के साथ प्रधानमंत्री का?
बिल्कुल शिखा, देखिए मेरे हाथ में पूरी फहरिस्त है जिसमें कल के किस तरह के कार्यक्रम होंगे। लेकिन सबसे पहले ये बताना बहुत जरूरी है कि सूबे के मुख्यमंत्री bhajan lal sharma बहुत भाग्यशाली हैं, जयपुर बहुत धन्य है कि इसकी धरा पर लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का लगातार आगमन हो रहा है। सबसे पहले तो डीजीपी आईजी कॉन्फ्रेंस के लिए जयपुर को मंच चुना गया। दूसरी बार जब इमैनुअल मैक्रों जो कि गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि होंगे, उससे ठीक एक दिन पहले यानी कल 25 जनवरी को इमैनुअल मैक्रों सबसे पहले ढाई बजे जयपुर एयरपोर्ट पर उतरेंगे और उसके बाद लगातार जिस तरह का उनका जो कार्यक्रम है, जो मेरे पास कार्यक्रम की फेहरिस्त है, उसमें साफ तौर पर लिखा गया है कि स्टेट हैंगर से लेकर जवाहर सर्किल, फिर Jawahar circle world trade park के सामने शिक्षा संकुल, जेडीए का जो चौराहा है, रामनिवास बाग और अल्बर्ट हॉल, यहाँ करीब तेरह हजार स्कूली बच्चे व अन्य लोग रहेंगे जो कतारबद्ध रहेंगे, उनका स्वागत करेंगे। उनके हाथ में मैक्रों और मोदी के पोस्टर होंगे, उनकी तस्वीरें होंगी, तिरंगा झंडा होगा और फ्रांस का झंडा भी उनके हाथों में होगा। इसी तरह से उसके बाद शाम को जब दूसरा सेशन, जब जंतर मंतर से चांदनी चौक और उसके बाद त्रिपोलिया बाजार से बड़ी चौपड़ और बड़ी चौपड़ से सांगानेरी गेट तक जो रोड शो होगा, उसमें भी 8,600 ऐसे स्कूली बच्चे और अन्य लोग रहेंगे जो कि मोदी और मैक्रों का स्वागत करने के लिए तैयार रहेंगे। इसी फहरिस्त में हम सीधे तौर पर बात करें तो देखिए ये जंतर मंतर शिखा, पहला सबसे पहला तो ये कि ढाई बजे जब इमानुएल मैक्रों एयरपोर्ट से उतर के सवा तीन बजे जब आमेर पहुंचेंगे तो सवा पांच बजे तक यानी दो घंटे तक आमेर में रहेंगे। आमेर के कार्यक्रम हम पूरी तरह बता चुके हैं। इस दौरान नरेंद्र मोदी उनके साथ नहीं होंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शाम को पांच बजकर तीस मिनट पर जयपुर पहुंचेंगे और सीधे एयरपोर्ट से जंतर मंतर आएंगे। उसकी रिहर्सल का जो दौर है, एक दौर पूरा हो चुका है और एक बार रिहर्सल और की जाएगी। और तमाम जो एसपीजी के जो तमाम जवान हैं उन्होंने सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद कर रखी है। राजस्थान पुलिस के जो जवान हैं, हथियारबंद जवान, जो वर्दी में नहीं है, सादे वर्दी में जवान, तमाम।
जी जी
दो डोम दिखाने की कोशिश करूंगा, आकाश आपको दो डोम दिखाएंगे जहां पर मोदी और मैक्रों दोनों के बीच जंतर मंतर पर जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मैक्रों की, इमैनुअल मैक्रों की अगवानी करेंगे तो उन डोम के अंदर बैठ करके ही दोनों के बीच में चर्चा होगी। इससे पहले एक पूरा दो घंटे का जो कार्यक्रम है उसमें आमेर के अंदर इमैनुअल मैक्रों जो हैं वो जब आमेर पहुंचेंगे तीन पंद्रह बजे तो उनका सबसे पहले वो गोल्फ कार्ट के जरिए आधे रास्ते तक पहुंचेंगे, जो हाथी स्टैंड से रास्ता जाता है, वीवीआईपी रास्ता है। आधे रास्ते वो पैदल चलेंगे, पैदल चल के सूरजपोल पहुंचेंगे जहां उनका परंपरागत स्वागत सत्कार किया जाएगा, उनको साफा पहनाया जाएगा। उसके बाद नाथू जी अपना नगाड़े की प्रस्तुति देंगे, सजे धजे हाथी पुष्प परोसा करेंगे, ऊंट होंगे, घोड़े होंगे और उसके बाद लगातार रावण हत्ता बजाया जाएगा और उसके बाद सीधे दीवाने आम पहुंचेंगे तो वहां नीला हाउस की तरफ से एक प्रदर्शनी रखी गई है जिसमें राजस्थान के तमाम उत्पाद होंगे। उसमें मैक्रोन उत्पादों को देखेंगे भी और जो उत्पाद वो खरीदना चाहते हैं खरीद भी सकते हैं। उसके बाद दीवाने खास की तरफ बढ़ेंगे, वहां शीश महल को देखेंगे और इसी दौरान जो फ्रांस के जो छात्र हैं जो राजस्थान के अंदर पढ़ रहे हैं उनके साथ वो मुखातिब होंगे। राजस्थान की संस्कृति को फ्रांस के छात्र कितना जान पाए फ्रेंच छात्र उसको देखेंगे, क्योंकि राजस्थान के अंदर जो सर्वाधिक पर्यटक विदेश से आते हैं उसमें एक बहुत बड़ी संख्या फ्रांस के जो पर्यटक है उनकी है। तो उसके बाद सीधे तौर पर जब वहां से सवा पांच बजे निकलकर पौने छह बजे के आसपास का वक्त होगा जब मैक्रों यहां पर पहुंचेंगे तो छह बजे, पौने छह से छह बजे के बीच में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मैक्रों, ये दुनिया की जो सबसे बड़ी वेधशाला कही जा सकती है जिसमें खगोल शास्त्र के जितने भी बड़े बड़े जो पंडित पुरोहित रहे उन्होंने लगातार यहां पर गणना करते हैं। जैसा कि हम पहले भी बताते हैं, जिस तरह से यहां पर खगोलीय गणना के दौरान यह बताया जाता है कि मानसून कैसा रहेगा, जयपुर की फिजा किस तरह रहेगी, राजस्थान की मौसम किस तरह का रहेगा, वो सब किया जा सकता है। ये बारह राशि चक्र हैं जिनको दिखाया जाएगा। इमानुएल मैक्रों को भी उनकी राशि के अनुसार राशि चक्र पर यहां पर प्रेजेंटेशन दिया जाएगा। उसके लिए बाकायदा गाइड जो है उनकी फेहरिस्त तैयार की गई है। यहां पर जो गाइड जो उनको दिखाएंगे जंतर मंतर पर वो अमित कुमार मीणा होंगे जो फ्रेंच के गाइड होंगे, जो फ्रांस के राष्ट्रपति को यहां पर डेमो देंगे। मान सिंह शेखावत होंगे जो फ्रेंच डेलीगेशन को देंगे और वंश प्रदीप सिंह खंगारोत वो भी फ्रांस के डेलीगेशन को यहां पर देंगे। ये देखिए वृहद सम्राट यंत्र जिस पर ध्वजा फहराकर यह पता कर लिया जाता है कि राजस्थान के अंदर इस बार चौमासा किस तरह का रहेगा, बरसात किस तरह की रहेगी, तमाम प्रेजेंटेशन होंगे। और इसके बाद का जो दौर होगा मोदी और मैक्रों का, वो रोड शो का दौर होगा। और रोड शो में सीधे यहां से जंतर मंतर, जंतर मंतर चांदनी चौक से जब वो चलते हुए त्रिपोलिया बाजार तक पहुंचेंगे, त्रिपोलिया बाजार से बड़ी चौपड़, बड़ी चौपड़ से सांगानेर गेट तक पहुंचेंगे और रामनिवास बाग होकर के उनका ये जो पूरा जो काफिला जो है उनका रोड शो नरेंद्र मोदी का और इमैनुअल मैक्रों का जो रोड शो होगा। देखिए बहुत बड़ी बात है कि प्रदेश के अंदर किसी तरह की कोई एंटी इनकम्बेंसी नहीं थी, फेसलेस चुनाव हुए थे, उसके बावजूद जो मोदी ने जो रोड शो किया उसने फिजा बदल दी थी चुनाव से ठीक पहले और भाजपा को राजस्थान में 200 में से 115 सीट मिली। अब लोकसभा चुनाव की बारी है, मई में लोकसभा चुनाव में फिर एक बार फिर जनता अपने प्रतिनिधियों को चुनेगी जिनको लोकसभा में उनको भेजना है। 25 की 25 सीटें रिपीट करने की चुनौती है। ऐसे में एक बार फिर से मोदी का रोड शो और वो भी इमैनुअल मैक्रों के साथ, तो निश्चित तौर पर एक एक ऐसा संयोग बनने जा रहा है शिखा, जिसको लेकर के राजनीतिक लाभ भी मिलेगा और हमारे जो प्रोडक्ट हैं, टूरिज्म उत्पाद है, उनकी ब्रांडिंग भी होगी। देखिए, फ्रांस से वैसे भी हमारा कनेक्शन अलग तरह का है। राजस्थान के अंदर खासकर जयपुर की बात करें तो वर्ल्ड हेरिटेज तीन साइट है। एक साइड जो जंतर मंतर पे हम खड़े हैं, दूसरी साइड जो आमेर जिसपे हम थोड़ी देर पहले थे वो भी विश्व विरासत में शुमार है, और तीसरा ये पूरा परकोटा। और खास बात क्या है कि यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है वो फ्रांस की राजधानी पेरिस में है, यानी कि फ्रांस से हमारा जो कनेक्शन है वो बहुत अद्भुत कनेक्शन है। और जब कल इमानुएल मैक्रों यहाँ आएंगे, जैसा मैंने आपको पहले भी बताया कि एक बहुत बड़ी टूरिज्म का जो इवेंट होता है उसका नाम है टॉप रेजा, जिसको पेरिस के अंदर आयोजित किया जाता है। पिछले दिनों राजस्थान से भी यहाँ के हर साल हमारे हम हमारा राजस्थान टूरिज्म वहां पर एक मंडप लगाता है, पवेलियन लगाता है, जिसके अंदर हम रोड शो करते हैं, पर्यटन उत्पादों की हमारी प्रदर्शनी लगाते हैं, तो निश्चित तौर पर उसका लाभ होता है। कारण यह है कि जितने भी जो यूरोपियन जो टूरिस्ट आते हैं उसमें सबसे ज्यादा फ्रांसीसी होते हैं। और कल जब मैनुअल इमानुएल मैक्रों और नरेंद्र मोदी के बीच जब मुलाकात होगी इस जंतर मंतर पे, इसके बाद रोड शो होगा और रामबाग में जब डिनर होस्ट करेंगे नरेंद्र मोदी, तो निश्चित मानिए दोनों के बीच में जिस तरह के समझौते होंगे, जिस तरह की वार्ता होंगी, उससे न केवल पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा बल्कि एक औद्योगिक विकास, तकनीकी क्षेत्र में जो आपस में आदान प्रदान होगा, क्योंकि राफेल की बात करें या दूसरी जो सामरिक तकनीक जो है, जो राफेल जैसे जो लड़ाकू विमान है, अगर हमने उसको फ्रांस से सौदा किया तो निश्चित तौर पर फ्रांस और हमारे मित्रवत जो रिश्ते हैं उनको और प्रगाढ़ता मिलेगी।
जी।
और निश्चित तौर पर कल जो ब्रांडिंग का दिन होगा, राजस्थान के पर्यटन उत्पादों की बात करें, क्योंकि कहते हैं ना राजस्थान में तो हर सात कोस में हमारी पगड़ी का रंग बदल जाता है, पगड़ी का तरीका बदल जाता है, बोली भाषा बदल जाती है, खान पान बदल जाता है, हमारे व्यंजन, हमारा पहनावा, तो एक ऐसी विविध सांस्कृतिक विविधता जब राजस्थान में देखने को मिलती है, और इमानुएल मैक्रों को यहाँ लाने के पीछे कारण यही है कि वो आमेर से लेकर जब एयरपोर्ट से आमेर पहुंचेंगे और आमेर से फिर वो जंतर मंतर और पूरा परकोटा देखेंगे तो उनको पता पड़ेगा कि नगर नियोजन का एक पुरानी जो तकनीक थी जो आज भी बहुत ही प्रासंगिक है।
जी।
आज भी शिखा ये होता है कि बरसात की एक बूंद भी परकोटे में इसलिए नहीं ठहरती कि इसको इस तरह से इसका स्थापत्य है कि जो सारा पानी है वो एकत्र होकर अलग निकल जाता है और किसी तरह का यहाँ वाटर लॉजिंग जैसी समस्या परकोटे में देखने को मिलती। आधुनिक जयपुर में देखा जा सकता है लेकिन परकोटे में नहीं दिखेगा।
जी।
तो बहुत सारी तकनीक है। इस वेधशाला को जब बनाया तो निश्चित तौर पर इसमें कैसे खगोलीय ग्रहों की किस तरह से गणना की थी, उससे जंतर मंत्र से बड़ी कोई चीज नहीं हो सकती। इसी तरह हवा महल, हवा महल तो हमारा सबसे बड़ा ब्रांड है। जब हम देश विदेश में जाना जाता है, जयपुर की बात करें तो हवा महल की तस्वीर आपको हमेशा देखने को मिलेगी। तो ये हवा महल, सिटी पैलेस, जंतर मंतर का पूरा एक पूरा कोर और जो बफर जोन है, इसमें साफ सफाई की तमाम व्यवस्था कर दी गई है। इसके अंदर चाक चौबंद सुरक्षा व्यवस्था की गई है, सीसीटीवी से कैमरों से निगरानी की जा रही है और कोशिश ये की जा रही है कि इमैनुअल मैक्रों को वो तस्वीर दिखाई जाए जो वो देखना चाहते हैं, जो राजस्थान की सांस्कृतिक हमारी जो समृद्धता है उससे वो रूबरू होना चाहते हैं।
जी।
तो हम वो सब चीजें दिखाएं, उनके लिए इसी तरह के व्यंजन तैयार किए गए। रामबाग में जब शाम को डिनर होगा तो उनको इसी तरह के व्यंजन वहां पर परोसे जाएंगे जिसमें राजस्थानी के खानों की सौदी सुगंध होगी, उनके मसालों की सौंधी सुगंध होगी। उनको लोक कलाकार जब कच्ची घोड़ी नृत्य के कलाकार प्रस्तुति देंगे, रावण हत्ता बजाया जाएगा, तो आप अंदाजा लगाइए कि रावण हत्ता के जब सुरीले सुर सात समंदर पार तक उनकी वो है। और मैं फ्रांस की एक बार फिर आपको बात करूं कि गुलाबो सपेरा जो कि कालबेलिया नृत्य की सबसे बड़ी नृत्यांगना है, उनको फ्रांस के अंदर एक तरह से वो ब्रांड एम्बेसडर, हमारे एम्बेसडर का काम करती हैं। उनके ऊपर किताबें लिखी गई हैं फ्रांस के अंदर। उन्होंने अपने जीवन का बड़ा अनमोल समय वो फ्रांस में बिताया है और अपनी कला को वहां पर बिखेरा और वहीं से गुलाबों को पूरी दुनिया जानने लगी थी और गुलाबों की वजह से राजस्थान को जानने लगी थी।
जी।
तो हमारा तो एक एक पर्यटन उत्पाद अपने आप में ब्रांड एम्बेसडर है और निश्चित तौर पर जब मोदी और मैक्रों कल जब यहाँ आएंगे, उनकी मुलाकात यहाँ होगी, तो आप मानिए कि ब्रांडिंग का ये सबसे बड़ा दिन होगा राजस्थान पर्यटन के उत्पादों का और इसका भविष्य में बहुत लाभ मिलेगा, चाहे वो।
ठीक है निर्मल जी, बहुत।